कुई तो है जो निजा में हस्ती चला रहा है वोही खुदा है कुई तो है जो बिसमिल्लाह रह्मान रहीम अल्हम्दुल्ल्लाह रब लालमीन वस्सलात वस्सलाम अल्ह स्यद्लमुर्सलीन अजीज तल्बाव तल्बाद एमे अलुम इसलामिया तक्षस्सफिक है इसलामी के कुर्स जर्मों सजा के इसलामी कानुन कॉर्ड नंबर 45 66 के सलसले में आज हमारी गुफटगू होगी आज की ये गुफटगू जरायम ए हदूद और उनकी सजाओं से मतल्istance है जरायम हदूद और उनकी सजाओं से मतलब मوजू एक तवील मوजू रहे इस में से अमुमी तारफ के बाद हम सिर दो जर्म जर्म जना और जर्म हे कज़फ के मतलब कालग आज की इस नंशिस्च में गृफटगू करें के प्रोग्रामों में की जाएगी।ificación धिस तर्बाउ तल्माद है। आप cidade हएं के इसलामी कानून में जराइम की तीन किसें कի सूरते होती हैं। एक वो जराइम जो खदुत अल्लॉक के ख्रूदा के ख्रूदा तूसरे वो जरायम जो जो इनसानों की जानों के खिलाफ हो और तीसरे वो जराइम जो अमूमी हकूमती आहकाम के खिलाफ हो पहली किसम के जराइम को जराइम हदूत कहा जाता है दूसरी किसम के जराइम को किसास और दियत के जराइम कहा जाता है जबके तीसरी किसम के जराइम को ताजिरात के जराइम कहा जाता है इन जराइम में शिद्दत के इतबार से और असरात के इतबार से जराइम हदूद सबसे ज्यादा और नमाया है जराइम हदूद असल में वो जराइम हैं जो बहुत ज्यादा शदीद हैं और शदीद होने की बनापर अल्लह ताला ने इनकी सजाएं खुद मुकर्र फर्मा दी हैं चुनाचे ताजिरात के बरक्स हदूद के जराइम और उनकी सजाओं के बारे में अहल हलो अकद को किसी किसम का कोई अख्तियार नहीं है हदूद की सजाएं कुरान और सुन्नत की वाज़ नसूस की रोशनी में मुतायन की गई है और मुकर्र की गई है और इन नसूस की रोशनी में मुतायन की गई सजाओं में फुकहा को या हकूमत को तबदीली करने का कोई अख्तियार नहीं है इसी बनापर इनको हदूद उल्लह कहा जाता है हदूद की सजाएं असल में हकूक उल्लह की मुखालफत की बन्याद पर मकर्र की गई है हकूक उल्लह हैं तो बन्यादी तोर पर इनसानों की ही हुकूक لیکن انسانوں کے وہ حقوق جو بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اور ان کی مخالفت سے انسانی माशूरे پر بہت زیادہ اثرات منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں انسانی माशूरे کا امن و سکون تباہ ہو جاتا ہے اور انسانوں کے لئے زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے اسی بنا پر ایسے وہ جرائم جن کی وجہ سے انسانوں کے حقوق کی زبردست قسم کی پامالی ہوتی ہے ان جرائم کو حدود اللہ کی مخالفت قرار دے کر اللہ تعالیٰ نے उनके लिए उनके लिए खुद सजा मुकरर कर दी गई है वो जराइम जिनको حدود में शमार किया जाता है उनमें जुर्म जिना जुर्म कजफ शराब नोशी, चोरी डाका जनी, इर्तदाद और बगावत है इन तमाम जराइम को हदूद اللہ کی मुकालफत की ब melt पर हदूद कहा गाजाता है और इनकी सजाओं को हदूद में मुकरर की गई सजाएं कहा जाता है इन तमाम जराइम के मुतलिक तालिमात और मबाहिस आपके इस कूर्स में मौझूद है लेकिन हमारी इस गुफटगु में सिर्फ दो पहले जराइम यानी जुरम जिना और जुरम कजफ के मुतलग गुफटगु होगी अजीज तल्बा तल्बात जिना के मुतलग आप जानते हैं कि जिना इलीगल इंटर कोर्स है अगर गैर मशरुप या गैर कानूनी जिन्सी तालुक काइम किया जाए तो उसको जिना कहा जाता है फोकहा ने इस जुरम की मुखलब तारीफ हैं और इसकी तफसील आपकी किताब में मौजूद है आप वहां से इसकी तफसीली तारीफात को देख सकते हैं अमूमी तोर पे इल्लीगल इंटरकॉर्स या गैर कानूनी जिन्सी तालुकात को जिना कहा जाता है ये एक ऐसा जुर्म है जिससे माशरे पर बहुत ज्यादा मुफीद असरात मुरत्ब होते हैं इनसान के बन्यादी हकूक में से एक हक ये है कि उसकी नसल का तहफस हो और नसल के तहफस के लिए कुछ इजाबी इकदामात हैं और कुछ सल्बी इकदामात हैं इजाबी इकदामात में इनसानों के लिए निकाह करना लाजबी करार दिया गया निकाह को आसान कर दिया गया और लोगों से कहा गया कि वो निकाह करके कानूनी जिन्दगी गुजारे लेकन इसके साथ साथ सख्त सजा भी रख दी गई कि अगर कोई निकाह नहीं करेगा और गैर कानूनी तरीके से जिन्सी तालुकात काइम करेगा फिर उसकी सक्त सजा होगी तो इस लिहाएस से चूंके ये जुर्म इनसानी माश्रे के लिए इन्तहाई सक्त किसम की नफरतों का बाइस बनता है इस जुर्म की वज़ा से नसले इनसानी को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और इनसान की नसल का तहफ़ जो इनसान के बन्यादी हकूक में से है वो सक्थ खत्रे में पड़ जाता है इसी बनाब पर चुके ये एक बहुत कबीह और बहुत बड़ा जुरम है इसलिए इस जुर्म की सजा हदूद में मुकर्र की गई है इस जर्म की सजा के हवाले से हर जर्म उस वक्त सजा उसके लिए लागू होती है मुस्तोजबे सजा होता है जबके उसके अरकान मौजूद हो चुनाचे एक जर्म का कानूनी रुकन होता है एक जर्म का अमली रुकन होता है और एक जर्म का इरादा होना जो है ये जरूरी है यानि किसी भी जर्म की सजा मुझरम को उस वक्त दी जाएगी जब उस जर्म के अरकान पूरे हो रहे हो चुनाचे जिना के हवाले से भी जरूरी है कि उसी वक्त जानी को सजा दी जाएगी जबके जानी जो है वो उसके जुर्म में उसके इस फेल में कानूनी अरकान जो है वो पूरे हो रहे हो कानूनी अरकान में सबसे पहला रुकन है हराम वती यानि इलीगल इंटर कोर्स अगर किसी भी सुरत में लीगल इंटर कोर्स है या कानूनी तालुक है या उसमें कानूनी तालुक का शुबा भी पाया जाता है तो इस सूरत में ये रुकन पूरा नहीं होता ये हराम वती का मतलब ये है कि तमाम सूरतों में इल्लीगल तालुक काइम किया जाता है और इस सूरत में जब ये इल्लीगल तालुक हो तो मुझरमको जिना की सजा दी जाती है और दूसरा उसमें इंटेंशनली जर्म करना है यानि जो शक्स इस जर्म का इत्खाब कर रहा है उसे ये पता है कि मैं एक γलत जर्म का इत्खाब कर रहा हूं इसमें ऐसी सुर। पॉसिबल है मसलन किसी शक्स की शादी हुई है और जिस औरत के साथ ये फैल कर रहा है वो समझ रहा है कि ये उसकी वाइफ है और औरत ये समझ रही है कि ये उसका हस्बेंड है और बाद में ये पता चलता है कि वो हस्बेंड और वाइफ नहीं है तो इस सूरत में फिर जिना की सजा नहीं नहीं होता, तो दूसरा रुकन जो है वही है, वती अमदन य Janney, ऑर इसके बाद इसकी सजा है ज्रमे जिना की सजाइं दो किसम की है, जानी की भी दो किसम की सजाइं है, एक जानी वह है जो कमवारा और गिर शादी शुदा या गैर शादी शुदा मर्द या गैर शादी शुदा और दूसरे मुहसन यानि शादी शुदा अगर कोई गैर शादी शुदा हो तो उसकी सजा कोड़े हैं और ये सजा कुरान पाक में मुकरर की गई है कुरान पाक में अलब ताला ने इर्शाद फरमाया जानी मर्थ हो या औरत उनमें से हर एक को एक सो कोड़े मरे जाए जहां तक रजम की सजा का तालुक है तो ये शादी शुदा के लिए है और शादी शुदा अगर जिना का इर्तकाब करे और वो मुहसन हो मुहसन का मतलब ये है कि उसने शादी की हुई हो वो मुकल्फ हो और अमूमी तोर पर उसकी शुहरत माशरे में एक अच्छे फर्द की हो जब मुहसन इस जुर्म का इर्तकाब करे तो फिर उसको रजम कर दिया जाता है रजम की सजा का ताइयन जो है वो सुन्त ररसूल सलिए लगाद सल्म की बन्याद पर किया गया है रजम पहली कौमों के हाँ भी मौजूद था और इसाइयत में भी रजम का तस्वर मौजूद था इसलम ने इस अलहामी कानौन को बरकरार रखआ और रसूलिल्लास सलिए लगाँसलिम की सुन्त की बन्याद पर जुर्म जना की उस صورت में जबके जुर्म का इर्तकाब करने वाला शक्स या जुर्म का इर्तकाब कने वाले औरत Rhसण या मुहसणा हो तो फिर रजम की सजा वो दी जाती है जुर्म जिना की सजा चार तरीकों से साबत होती है इन चार तरीकों को कह सकती हैं कि ये जुर्म जिना साबत करने के ये अस्वात जुर्म जिना के वसाइल है सबसे पहले गवाही अमुमी जुरायम के बरक्स زنا کی सزا کے सबूत के लिए چार गवाओं का होना जरूरी है चार आदल गवाओं का होना जरुमेजिना की सिजा का नसाओं है और दूसरी सूरत ये है किeft अगर मजरम खब इक्रार करले यानि मजरम मर्द या मजरम आॉरत अगर इक्रार कर ले तो फिर भी जना की सजा जो है वो लागू हो जाती है और तीसी सुरत है कराइन कराइन के मतलग यह है कि इस तरह है कि जैसे अगर कोई गैर शादी शुदा लड़की या गैर शादी शुदा औरत प्रेगनेंट हो जाए या किसी की शादी को थोड़ा अर्सा हुआ हो और थोड़े अर्से के फौरण बाद ही वो प्रेगनेंट हो जाए तो यह कराइन इस बात को प्रूव करते हैं कि बच्चा जो है वो इलीगल इंटर कोर्स के नतीजे के तोर पर पैदा हो रहा है चुनाचे ऐसी सूरत में भी जुर्म जना में हद की सजा लागू की जाती है और चौती सूरत जो है वो जुर्म जना की वो लाँन है लाँन का मतलब यह है कि जब किसी शक्स पर या किसी और और या किसी मर्द पर زنا کی تکمت لگाई जाये और वो तकमत थाबत हो जाए प्रूव हो जाता है अस सुरत में भी जूर्म दिना जो है वो साबत हो जाता है और इन चारों वसाईल से अगर जिना थाबत हो जाये तो फिर जानी को सिजा दी जाती है अगर जानी कमवारा हो तो उसको सो कोड़े मारे जाते हैं और अगर जिना का इर्टकाब करने वाला मर्ज या औरत पहले से शादी शुदा हो तो फिर उनको रजम की सजा दी जाती है जिना के साथ साथ एक दूसरा जिर्म जिसके मुतलिक हम इस निश्चत में गुफ्तू करेंगे वो कजफ है कजफ का मतलब है किसी के उपर ढूटी तुहमत लगाना यानि किसी इनसान को खास तोर पर ये तुमत जो है वो जिना से मुतलग या किसी इनसान के नसल और नस्ब से मुतलग है मसलन किसी को ये कह दिया जाए कि ये हरामी है ये किसी के मुतलग ये कह दिया जाए कि ये अपने बाप का बेटा या बेटी नहीं है या फिर किसी के ऊपर जिना की वाज protective लगा दी जाए तो इस सुरत में ये कजफ हो जाता है कजफ के हवाले से जरूरी है कि काजफ जिसने कजफ किया है यानी जिसने ये ये इलजाम लगाया है वो उसको पूरा करे पूरूव करे مثلاً अगर कोई शक्स किसी के बारे में ये कहता है कि ये जिना का मुर्तकब है या ये जिना कर रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि वो उसको प्रूव करे साबत करे चार गवाहियां पेश करे और अगर वो ऐसा नहीं करता तो फिर जूटे इल्जाम की सजा के तौर पे उस पर कजफ की हद लगाई जाएगी और कजफ की हद जो है वो असी कोड़े है कुरान पाक में ही ये हद मुकरर की गई है चुनाचे कुरान पाक में इर्शाद है और जो लोग पाक दामन औरतों पर तौहमत लगाएं फिर चार गवाह लेकर ना आएं इनको असी कोड़े मारो और इनकी गवाही कबूल ना करो और वो खुद ही फासिक है इस आयद से पता चलता है के कजफ की दो सजाए है एक उसकी असली सजा है और दूसरी उसकी तबई सजा है असली सजा और तबई सजा में फरकी होता है कि असली सजा तो वो सजा है जो उस जर्म के नतीजे के तौर पे मुझरम को दी जाती है जबके तबई सजा बजाहर उसका जिकर नहीं होता लेकिन वो खुद बखुद उस पहले वाली सजा का हिस्सा होती है चुनाचे अगर किसी को कजफِ हद के तौर पे असी कोड़े लगाये जाएंगे तो उसकी तबैई सजा के तौर पे वो शक्स फासिक डिकलियर हो जाएगा और फासिक होने की सुरत में उसकी गवाही कबूल नहीं की जाएगी जिस तरह जुर्म जिना के हवाले से हमने देखा कि जुर्म जिना उस वक्त प्रूव होता है उस वक्त साबत होता है जब उसके अरकान साबत हो जाएं इसी तरह कजफ के लिए भी जरूरी है कि उसके अरकान जो हैं वो थाबत हूँ उसमें से पहला रुकन जो है वो है जुरम कजफ का इर्टकाब यानि किसी के नसब का इंकार करना या किसी पर जना की तुहमत लगाना और इसका दूसरा रुकन यो है वो मकजूफ का मुहसन होना है यानि जिस शक्स पर ये इल्जाम लगाया गया है वो शक्स ऐसा है जो मुहसन है उसके मुतलक माशरे में पाक बाजी का ख्याल पाया जाता है और तीसरा ये कि मुझरम ने उसके अंदर कसद जनाई मौझूद हो ये कसद जनाई किसी भी जर्म के साबत के लिए एक बन्यादी रुकन है कसद जनाई का मतलब ये है कि जर्म का इर्तकाब करने वाला उस जर्म का इर्तकाब इंटेंशनली कर रहा हो और उसको ये मालूम हो कि मैं जो फेल कर रहा हूँ ये कानून के खलाफ है और ये जर्म है चुनाचे ये तीन अगर अरकान मौजूद हूँ तो इन अरकान की मौजूदगी में कजफ की हद लागू हो जाती है कजफ का दावा मकजूफ की तरफ से होता है मकजूफ ये कि जिस पर इल्जाम लगाया गया है वो कहता कि इस शक्स ने मुझ पर जूटा इल्जाम लगाया है चुनाचे या मुझ पर इस शक्स ने इल्जाम लगाया है काजफ जिसने जूटा इल्जाम लगाया है उसे कहा जाता है कि आप गवाहियां लाओ आपने किसी शक्स पर जिना का या उसके नसल के मुतलग जो है या उसके नसब के मुतलग के लिजाम लगाया है तो अब इस लिजाम को चार गवाहों के जरीए पूरा करो अगर वो चार गवाहों के जरीए थाबत कर देता है कि वाकई ये जिर्म हुआ है तो फिर तो जिना की सिजा मिलती है उसको जिसके खिलाफ ये जर्म साबत हो जाता है और अगर ये नहीं होता तो फिर मकजूफ जो है वो जूटा अलजाम लगाने वाले काजफ के खिलाफ अदालत में दावा दायर कर सकता है और अदालत फिर काज़फ को कहेगी कि सबूत दो और अगर काज़फ सबूत नहीं देता तो फिर अदालत मकज़ूफ यानि जिस पर जूटा इलजाम लगाया गया उससे ये कहेगी कि तुम अपनी सफाई दो और अगर मकजूफ अपनी सफाई दे देता है तो फिर इस सूरत में वो आखरी मरतमा अदालत फिर काजफ से सफाई मांगेगी और इस सूरत में अगर काजफ सफाई देने से यानी यमीन या कसम से इंकार कर देता है तो इनकार की सूरत में उस पर जुर्म कजफ साबत हो जाएगा और उसको असी कोड़ों की सजा दी जाएगी ये कजफ का जर्म जो है ये भी चुके आहम जर्म है इसलिए इस जर्म के साबत होने के वसायल या असबात जर्म के तरीके जो है वो भी जिना से मुलते जलते हैं उसमें सबसे पहले गवाही है फिर इकरार है और फिर यमीन है और जर्म कजफ की सजा असी कोड़े मारना है और इसका जिकर जो है अल्लह ताला ने कुरान पाक में जिकर किया है और इसकी तबई सजा ये है कि काज़फ से गवाही कबूल नहीं की जाएगी अजीज तल्बा तल्बात हदूत के जरायम में जिना और कज़फ ये दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटड जरायम है चुनाचे इन के बारे में हमने ये गुफटगू की है इस गुफटगू में मैंने आपके सामने जो चीज़ें रखी हैं उनका एक दफ़ा फिर खुलासा अर्ज किया देता हूँ जिना से मुराद इलीगल इंटर कोर्ष है और जुर्म जिना के थाबत होने के लिए जरूरी है कि नमबर एक कि ये इन्टेंशनलिली ये फैल मुकमल हुआ हो अगर किसी ने फैल करने की कोशिश की है लेकर वो फैल मुकमल नहीं हुआ तो इस صورت में फिर हद की सजा लागू नहीं होगी उसको ताजिर की सजा दी जा सकती है लेकर हद की सजा के लिए जरूरी है कि ये जर्म इस जर्म का इर्तकाब हुआ हो और जिसने इस जर्म का इर्तकाब किया उसके अंदर इन्टेंशन मौजूद हो वो जानता हो कि मैं जो कुछ कर रहा हो ये गलत है और गलत शख्यक्स के साथ कर रहा हूँ ये जुर्म थाबत होने के लिए गवाही एकरार करायन या फिर उसके बाद तुहमत जो है वो यानि कजफ मौदूत है और जिना के साथ ही दूसरा जिर्म जो है वो कजफ का है जिना की दो सजाएं है एक कोडों की सजा सौ कोडों की सजा उस शक्स के लिए है जो गैर शादी शुदा हो और जो मुहसन हो शादी शुदा हो उसको रजम कर दिया जाता है रजम का मतलब ये है कि उस शक्स को पत्थरों के जरीए हलाक कर दिया जाता है दूसरा जर्म जर्म हद जिसके मुतलब हमने अभी गुफ्तगो की है वो कजफ है कजफ का मतलब किसी पर जूटा इल्जाम लगाना है जिनाकारी का या उसके नस्ब का या उसकी नसल का इंकार करना है कजफ की सजा भी कुरान पाक में मुकरर है और ये सजा जो है इसके लिए भी जूरूरी है कि नमबर एक किसी शक्स ने वाकई ये इल्जाम लगाया हो अगर कोई इल्जाम लगाने का इरादा रखता हो या वो ऐसे इल्जाम इसे इल्जाम इस्तेमाल करें इल्जाम लगाते हुए जिन से जिना का इल्जाम ना थाबत हो बलकि कोई शक्स किसी से कहे कि तुम जूटे हो तुम बैमान हो तुम अच्छे काम नहीं करते तो इस किसम के अलफाज से कजफ सावत नहीं होती कजफ उसी वक्त लागू होती है जब कोई शक्स वाज़ तोर पर जूटे जिना का अलजाम लगाए या फिर किसी की नसल या उसके हसब का इंकार करे और इसका दूसरा रुकन ये है कि इंटेंशनली ये काम किया जाए इंटेंशनली या इस नियत के साथ अगर ना किया जाए तो फिर दूसरा रुकन जो है वो पूरा नहीं होता और इस सुरत में सजा नहीं होती और इसकी सजा भी कुरान पाक में साबत है और कुरान पाक में कजफ की सजा ये है कि काजफ को असी कुड़े लगा जाएंगी और सजा थाबत करने के वसायल में गवाही एकरार और फिर उसमे यमीन ये तीन बन्यादी वसायल थाबत है मुझे उमेद है कि आज़की गुफ्तकु के नतीजे के तादर पर आपको जुरमे जिना और जुरमे गजफ उन की सजाएं उनके सबूत का तरीके कार और उनके अरकान के मतलक मालुमाद 한सल होई होंगी मुझे अमीद है कि ये मुफीद मालूमाद आपको जुर्म कजफ और जुर्म जना के मुतलक इसलामी कानून के अहकाम को समझने में उमिद्ध मावन साबत होंगी अगर आप आज की गुफ्टकू के हवाले से कोई सवालात करना चाहें तो आपको मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ आप सवाल कर सकते हैं उन सवालात के नतीजे में बजीद अमूर की वजाहत होगी मेरा महामिद है आपसे सवाल है कि मुछसिन से क्या मुराद है मैंने अभी आपके सामने जिक्र किया कि अगर मुहसन जिना का इर्टकाब करे तो उसकी सजा रजम है मुहसन से मुराद वो मुकलिफ मर्द या औरत औरत के लिए मुहसना की इस्तलाह इस्तिमाल की है जिनोंने निकाह किया हो पहले से याँ वो पहले से शाधी शुदा हो और लेजेटिमेट वती की हुई हो याँ इंगी सिर्फ निकाह काफी नहीं है बल्कि निकाह के साथ लेजेटिमेट वती भी की हुई हो तो इस सुरत में उस श्क्स कोई مौसन और एसी ओरत को मौसना कहा जाता है और अगर उनकी तरफ से जुर्म जिना का इर्टकाब हो तो फिर उसकी सजा के तोर पर रजम किया जाता है हाँ जी और क्या सवाल? मेर नाम गुलफाद अमद है डावर सब मैं आप से यह स्वाल करना चाहता हूँ किसमें बहुत सख्त सजाइं दी जाती है असल में इसलाम एक ऐसे माशरे की बन्याद रखता है जो सचाई और हकाइक पर मबनी हो और इस माशरे में जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती है वो इनसानी नसल का तहफस है इंसानी नसल के तहफ़ के लिए ये जरूरी है कि इनसानों की जैनरेशन का लीनेज प्योर हो इस्सलाम प्योर लीनेज पर कोई कमप्रोमाईज करने के लिए तेयार नहीं जुर्मे जिना, इसलाम की नदर में ऐसा जुर्म है जिसके नतीजे के तोर पर माशरे तबाह हो जाते है और कुरान पाक ने पहली कौमों के जवाल और उनकी तबाही के जो असवाब बेयान किये हैं उनमें एक सबब ये भी है इस लहाँ से इसलाम ये चाहता है कि मुसल्मान माशरे इस जुर्म से मुकमल तोर पर पाक हो ZERO TOLERANTS है इसलामी माशरे में इस जुर्म के लिए इसलाम ने निकाह को बड़ा आसान रखा है अगर किसी शक्स के लिए एक निकाह काफी ना हो तो उसको चार तक निकाह करने की अजाज़त भी दी है लेकर इलेजिटीमेट रिलेशनशिप का हर दरवादा बंद कर दिया है इसलिए एक तरफ निकाह बड़ी आसानी के साथ करने के लिए एकदामात तजवीज की है एक से ज्यादा निकाह की इजाज़त भी दी है और दूसरी तरफ अगर कोई इलीगल रिलेशनशिप कायम करेगा तो उसके लिए सक्त सजा मकरर कर दी है ताकि मुसल्मान माशरों का लीनेज या उनकी नसल का तहफ़स हो सके और आज भी मुसल्मान दूसरे बहुत सारे मामलात में दूसरी कौमों से पीछे है लेकिन अल्लह ताला का शुकर है कि इस मामले में मुसल्मान माशरे आज भी दूसरे तमाम माशरों से नमाया है होने पर फखग कर सकते हैं हांजी और कोई सवाल सर मेरा नहीं हाजरा फ्रूट है सर आपने अपने लेक्चर में حद और ताजीर का जिकर किया है हद और ताजीर में क्या फर्ग है अगर हukुकुल्ला के खिया जाए तो उस जुरम की सिजा हद है और हदूद हद की जमा है हदूद से मुराद वो सजाएं है जिन क्या ताइयन कुरान और सुन्नत में कर दिया गया है हदूद की सजाओं की बन्याद कुरान और सुन्नत की नसूस है चुनाचे किसी भी फुकहा के ग्रुप को या किसी भी हुकमरान को या किसी भी हकूमत को हदूत की सजाओं में तब्दिली का कोई अख्तियार नहीं है चुंकर ये सजाओं वही की बन्याद पर मकरर की गई है और अब मजीद कोई वही नहीं आनी इसलिए इन सजाओं में तब्दिली नहीं हो सकती ताहम ताजीर की सजाएं वो सजाएं हैं जो हुकमरान वक्त या मुकनना की तरफ से मकरर की जाती है और मुकनना को इन ताजीर की सजाओं में तब्दिली करने का इक्तियार हासल होता है ताजीर की सजा सख्त से सख्त सजा यानि कतल करना भी हो सकता है और ताजीर की सजा सबसे नरम जैसे किसी को सिर्फ डांट डपट कर दी गए वो भी हो सकती है अजीज तल्बा तल्बात आज की गुफ्तकू में हमने जुर्म जिना और जुर्म करजफ के मतलक गुफ्तकू की है ये दोनों जुराइम बड़े कभी जुराइम हैं और जैसा मैं जुराइम से माश्री पर पड़े मनफि असराद पड़ते है इसलिए जुरूरी है कि मौस्लमान माश्रों को इन जुराइम से पाक रका जाए खास तोर पे हमारे हाँ, हमारे माशरे में जूटे इल्जामात और इल्जाम तराशी एक अमूमी रुखजान बनता चला जाता है और ये रुखजान जुर्म से भी ज्यादा कभी है इसलिए जरूरी है किसी के मुटलक तोहमत लगाने से पहले, किसी पर जूटा इल्जाम लगाने से पहले, हकाइक की चांद बीन कर ली जाए और अगर उस बारे में प्रॉपर एविडिन्स मौजूद ना हो तो जुबान ना खोली जाए जरूरी ये है कि हम अपने माशरे में इसलाम के असूलों के मुताबक ऐसा नजाम काइम करें जिसमें किसी को भी इस किसम के जरायम के इर्तकाब की जुरत ना हो और अगर इस नजाम की मौजूदगी के बावजूद को ये जर्म करे तो फिर उसको इसलाम के असूलों के मताबक सजा दी जाए इस से माशरे में अमनु स्कून भी पैदा होता है और मुसल्मानों की आने वाली नसलों का तहफ़ भी होता है अल्लह ताला से दौा है कि अल्लह ताला हमें और हमारे माशरे को इस किसम के जरायम से महफूज रखे आमीन सुम्मान कुई तो है जो निदा में हस्ती चला रहा है वोही खुदा है कुई तो है जो